सिर्सा में आमादी पार्टी के जुन संवात कारेकर्म को संबोधित करने पहुचे पंजाब के मुख्यमघे लिफार्ट मां ने शर्याना के लोगों के सामने वादी का पितारा खोल दिया सीम भगमत मान ने इस दरान कहा कि पंज़ाब विधान सभाच चनावों में आपनी जो भी वादे पंज़ाब की चंता से किये हैं वो सत्ता में आने पर पूरे कर दिये जाएंगे बतादे कि चाहे मुफद बिजली का वादा हो अच्छी मुफद सिक्षा का या फिर गरीबों को मुफद लाज की सुविधा क्योंना पंज़ाब के सभी लोगों को समान रूप से ये बिजली पानी सुवास्त और सिक्षा की सुविधाएं मुफद दी जा रही है उन्होंने कहा कि ऐसा पंजाब सरकार इसलिए कर पाई क्योंकि सीमकेश्यवाल के पास ऐसा करने के लिए पहले से ही उजना तयार थी जिसके क्रियानमेन करके पंजाब के लोगों को आमादवी पार्टी मुफ्ति सुविधाओं के बादे पूरे कर पाई है इससे पहले उन्होंने हिसार में भी जुन संबात कारकर में शरकत की तो भी पक्षवाले कहते थे ऐसे कैसे हो जाएगा पैसे कहां से लाओगे 16 मार्च 2022 को पंजाब की सरकार बनी जुलाई में हमने फैसला कर दिया आज दो साल से ज्यादा हो गए नवे प्रसेंट घरों को पंजाम में बिजली का बिल जीरो आता है जीरो बिजली आती है बिल नहीं आता 600 जुन्ट माफ कर रखे हैं हमने हर दो महीने बाद बिल आता है 300 जुन्ट एक महीने के 600 जुन्ट और इसमें ये भी नहीं है कि कोई नीले कार्ड वाले होंगे या कुई और नो चाहे जो मर्जी है जिसके घर पे मीटर की रीडिंग 600 से कम है उसको बिजली का बिल जीरो आएगा अब जिसने पांच एसी लगा रखे हैं चार गीजर लगा रखें उसको तो बिल आएगा लेकिन नवे परसेंट घरों को बिजली का बिल नहीं आ रहा पिछले लगबग सबादो साल से क्योंकि हमने प्लैनिंग करके किया काम अर्विन केजरिवाल जी इंकम टेक्स के कमिश किशनर हैं उनको सब पता हैं पैसे कहां इंवस्ट करने हैं लोगों के टेक्स का पैसा लोगों से लेकर लोगों को कैसे वापस देना है